इन्हें english में कैसे बोलें? जैसे वहाँ हमारा घर हुआ करता था, खेत में कुआँ हुआ करता था, स्कूल के सामने एक बगीचा हुआ करता था, स्कूल में झूले हुआ करते थे एंड मोर। गाइज यहाँ पर एक चीज़ कॉमन है, हुआ करता था। तो इस प्रकार के सेंटेंसेस को कैसे फ्रेम किया जाता है आज के इस वीडियो में सीखेंगे। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। Let's start. चलिए रूल देखते हैं। इस रूल के माध्यम से आप किसी प्रकार के सेंटेंसेस को फ्रेम कर पाएंगे। रूल कुछ इस तरह से हैं, there use to be plus noun या फिर एडजेक्टिव। हमारा पहला एग्जाम्पल है, वहाँ हमारा घर हुआ करता था। इसे हम english में कैसे फ्रेम करते हैं? रूल ऊपर दे ही रखा है, तो हम सबसे पहले लिखेंगे there use to be our house there. There use to be our house there. वहाँ हमारा घर हुआ करता था। There used to be our house there. खेत में कुआं हुआ करता था। There used to be well in the field. There used to be well in the field. Next है, वह हमारे साथ हुआ करता था। There used to be with us. There used to be with us. वह हमारे साथ हुआ करता था, इसे हम english में बोलेंगे there used to be with us. चलिए नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल देखते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें। नेक्स्ट है, इस कुएं में पानी हुआ करता था। There used to be water in this well. There used to be water in this well. School के सामने एक बगीचा हुआ करता था। इसे हम english में बोलेंगे there used to be a garden in front of school. There used to be a garden in front of school. इस रोड पर एक बड़ा पेड़ हुआ करता था। There used to be a big tree along the road. और एक सवाल आपके प्रैक्टिस के लिए, स्कूल में झूले हुआ करते थे, इसका आंसर आपको कमेंट में लिखना है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching, keep learning, keep growing.